बलिया के माडल तहसील के मैदान में जंजाती छात्र मोर्चा के छात्र नेता समाधान दिवस पस जाति प्रावारपत जारी करने की मांग को लेकर तहसील का घेराव किये जंजाती छात्रों ने दावा किया की बलिया तहसील में रास्टपती का आदेश नहीं माना जाता है और जिला प्रसासन हीला हवाली कर जंजाती छात्रों से भेदवाव कर रही है जिसके चलते जाति प्रवानपत जारी नहीं किया जा रहा है प्रदानमंत्री से लेकर मुख्यमंत्री आदिवासी समुदाय को नयाय से लेकर सभी सुविधा मुया कराने की बात करते हैं पर बलिया के जनजाती छात्रों का उग्र रूप देखकर सरकार के रवय और सुविधाओं का अंदाजा लगाया जा सकता है उद्धर प्रदेश पुलिस भरती के आविधन से वंचित ये जनजाती छात्र अपना आपाखोते नजर आ रहे हैं ऐसे में जिला प्रसासन कितना संजीदा है ये देखने वाली बात होगी कि लेकपाल तीन दिन में इस्तारन करेंगे आज समिधान दियोस पर क्या हुआ? समिधान दियोस पर हम लोग यहाँ पर जयापन दिये और यहाँ पर लड़के बैठे भी आपके सकते हैं क्या समिधान कुछ नहीं हुआ सर यह अभी कारण है कि हम दो बजे के बाद मिस्तारन करेंगे बात चित करेंगे इसके पिछले भी तसिल्दियोस के हम लेके संदिया है क्या कारण मांते है प्रसुआ पर लिए जिले में निवास करने वाले एगिवासी जनजाती घॉन खरवार संदाय के लोगों के समिधानिक अदिकारों का हनन है यह समिधान को नहीं मानने वाले लोगोट आप अजिफायर प्रवार तक तक यह लगवग देड़ को साथ से मोजी पर अखिर यह तसिल्डार किस त्रय के तसिल्डार यह और जो एक्डियम है किस तरह साह है और यह सीदे सीदे समझ में नहीं आता है यह भारत के समिधान का अनुपालन करेंगे या मुठी बर जो समण समंति ताकते हैं जो नहीं बिर्फthere कि गोंड धरवार का प्रमाड़ पतr कारी मुपटच जारी आपको पता दूदन के अगर यह फो यह करता है।